Hello friends, a very warm welcome to all. और मैं Deepika स्वागत करती हूँ मेरे इस चैनल पर। आप सभी लोगों का हार्दिक अभिनंदन है। और जो लोग मेरे साथ पहले से जुड़े हुए हैं, मेरी सोल फैमिली का हिस्से हैं, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। इसी तरह से मुझे अपना प्यार और सपोर्ट देते रहिए। हम एक दूसरे को जो है पॉजिटिव एनर्जी शेयर करते रहेंगे। जो यहाँ पर न्यू आए हैं, kindly like, share and subscribe my channel and stay with me as a soul family. So friends, यहाँ पर मेरा जो क्वेश्चन था वो आज का ये था कि who is spy on you. तो आपको मैंने ये दो पाइल चूज़ करने के लिए दी थी। एक ये खूबसूरत सा फ्लावर पॉट था और एक ये वाला था। तो आप ऑरेंज या ग्रीन या ये फ्लावर्स को थोड़ा सा मेडिटेट कीजिए और दोनों पाइल्स में से एक पाइल को चूज़ कर लीजिए, या आप कार्ड्स में भी कर सकते हैं। कॉम्प्रोमाइज़ का कार्ड है एक सबसे ऊपर और दूसरी पाइल में है क्रिएटिविटी का। सो, यहाँ पर हम पहली पाइल जो है वो लेते हैं अपनी, जो कि है जो कि ये वाली थी हमारी कॉम्प्रोमाइज़ की, ठीक है, ये वाली जी। जिन्होंने भी इस ग्रीन कलर के पॉट को चूज़ किया था सी, तो मैं उनकी रीडिंग लेती हूँ पहले। चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी रीडिंग इस कार्ड के साथ। <coughs> सॉरी, मुझे कार्ड्स उठाते उठाते ही एकदम मेरे गले में चोकिंग हो रही है। सो, मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन आपसे बात करना चाहते हैं और डेफिनेटली वो आपको स्पाई कर रहे हैं। तो क्वेश्चन यही था कि who is spy on you. तो चलते हैं अपने कार्ड्स की तरफ, ठीक। सो फ्रेंड्स, कार्ड्स आपके सामने हैं। या फ्रेंड्स, तो देखिए, सबसे पहले तो ये वो जो व्यक्ति है, जो आपका पर्सन है, जो आपको स्पाई कर रहा है, जो इंसान, वो दो चीज़ों में स्टक है। या तो उसके पास दो ऑप्शंस हैं, या उसकी फैमिली और वो आपको लेके बहुत ज़्यादा स्टक है। हो सकता है कि ये जो पर्सन है इनके पहले के भी जो रिलेशनशिप्स हैं जो वो सही नहीं रहे हैं, that's why इनके अंदर फियर भी है और ये दो चीज़ों में जगलिंग कर रहे हैं। और ये वो पर्सन है जिन्होंने कि हो सकता है आपने इनको पास्ट में जो है ऑफ़र किया होगा अपना लव ऑफ कप, तो ये उस सिचुएशन से रैन अवे हो जाते हैं। ये या तो आपकी बात को ठीक से सुनेंगे ही नहीं, या फिर ये सुनेंगे तो ये अनसुना कर देते हैं, मतलब ये कोई एक्शन नहीं लेते। They always run away from the situations because they have lots of fear inside. लेकिन ये आपको शो नहीं करेंगे और ये आपको इस तरह से शो करते हैं कि they are sorry he is very strong personality. In actual he is a strong personality, ये है स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी। और ये जो है बहुत ही ओल्ड सोल टाइप के हैं। इनके अंदर एरीज, लियो और सैज की जो है एनर्जी हो सकती है। ये एरीज का कार्ड होता है वैसे। सो, ये जो पर्सनालिटी है ये बहुत ही ओल्ड सोल है, यानी कि इनकी जो वैल्यूज़ हैं ये बहुत ही ट्रेडिशनल वैल्यूज़ में बिलीव करते हैं और ये जो है एक किंग की तरह अपनी लाइफ को जीते हैं। इनको लगता है कि मेरा डिसीजन सही है, इसके आगे कोई ना बोले। जैसे कि हमारे डैडी वगैरह होते हैं, जो हमारे दादाजी होते हैं, तो वो थोड़ा सा कंट्रोलिंग होते हैं, डोमिनेटिंग होते हैं, ठीक है। तो इसी तरह की एनर्जीज हैं इनके अंदर, जो भी आपको स्पाई कर रहा है पर्सन। तो ये आपके लवर भी हो सकते हैं, ये आपके सोलमेट हो सकते हैं, या ये आपके ट्विन फ्लेम हो सकते हैं। ये जेमिनाई का कार्ड है, तो डिवाइन आप दोनों को ब्लेस करते हैं। इनको पता है कि आप उनके लिए बनी हैं, वो आपके लिए बने हैं। लेकिन यहाँ पर जो है वो बहुत ही जगलिंग करते हुए नज़र आ रहे हैं और वो सिचुएशन से हमेशा रैन अवे हो जाते हैं। तो यानी कि they don't want to face the situation, they don't want to cross the obstacles, और ये जगलिंग ज़्यादा करते रहते हैं। That's why <clears throat> आप लोगों की जो लव लाइफ है वो स्टक रहती है। और ये यहाँ पर जो है अपने फ्रेंड्स वगैरह के साथ जो है ये पहले ज़्यादा समय बताते रहते थे, फैमिली को टाइम देते थे, इंपॉर्टेंस देते थे, अपने फ्रेंड्स को देते थे, आपको नहीं देते थे। तो ये इसी तरह के पर्सन हैं जो कि अब आपको बहुत ही पावर में देख रहे हैं, क्योंकि जो डिवाइन फेमिनाइंस हैं खासकर उनकी बात करूं, जनरल रीडिंग में भी लोग इसको देख सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है कि स्पेशली हम ट्विन फ्लेम के लिए ही बोल रहे हैं।
तो ये जो है रीडिंग कोई भी व्यक्ति देख सकता है, लेकिन कोई ट्विन फ्लेम से रिलेटेड बात है तो मैं ज़रूर बताऊंगी। तो या आपके जो पर्सन है ये बाहरी चीज़ों में ज़्यादा इन्वॉल्व रहे हैं, आपको इन्होंने इतना टाइम नहीं दिया है, ये उसी तरीके के व्यक्ति हैं और अभी ये आपसे ना मिलना चाहते हैं क्योंकि ये आपको बहुत पावर में देख रहे हैं। स्पेशली जो डिवाइन फेमिनाइंस हैं वो काफ़ी पावर में आ चुकी हैं, तो that's why ये अब आपसे मिलना चाहते हैं। बहुत ही ओल्ड सोल टाइप के हैं ये इंसान। तो चलिए और देखते हैं। तो अभी ये कॉम्प्रोमाइज़ भी करना चाहते हैं और ये चीज़ों को ये कॉम्प्रोमाइज़ अगर करना पड़े तो ये रेडी हैं। मेरी पहले भी मैंने जो वीडियो बनाई थी जिसमें कि ट्विन फ्लेम जर्नी का मैंने एनर्जी दिखाई थी, तो उसमें भी ये कार्ड आया था। तो अभी मुझे लग रहा है एनर्जी शिफ्ट हो रही है, तो ये चाहते हैं कि थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करके अगर सिचुएशन सही हो जाए तो मैं करूँगा। तो न्यू विज़न से भी ये चीज़ों को देखना चाहते हैं, तो ये बहुत ही अच्छी एनर्जी आई है ये तो। और हो सकता है कि कुछ लोगों के पर्सन जो है वो आ, मतलब यंगर हूँ, ठीक है, उनसे ये भी हो सकता है। तो हाई प्रीस्टिस का कार्ड आया, तो ये आपको बहुत ज़्यादा पावर में देख रहे हैं इस टाइम। उनको लग रहा है कि मेरी जो सोलमेट है, जो ये आ, मतलब लड़की है या ये जो लेडी है, ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है और इसके जैसा पावरफुल व्यक्ति मुझे नहीं मिलेगा। एनर्जीज को वाइस वर्सा कर लीजिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो अभी ये यही सोच रहे हैं। और एंजल्स इनको क्या कह रही हैं, एंजल्स का नाम जो कार्ड आया वो ये आया है कम टुगेदर। तो एंजल्स आप लोगों को कह रही हैं कि आप लोगों को थोड़ा सा मिलना चाहिए, बातचीत करनी चाहिए, डिस्कस करना चाहिए और चीज़ों को अगर थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करके थोड़ा न्यू विज़न से देख के आगे बढ़ा जाए तो ज़रूर से चीज़ें जो है वो सही होंगी। तो फ्रेंड्स मेरा क्वेश्चन यही था कि कौन ऐसा व्यक्ति है जो आपको स्पाई कर रहा है। तो डेफिनेटली ये पर्सन जो है ये आपको स्पाई कर रहे हैं। और फेरीज क्या कह रही हैं, फेरीज कह रही हैं, fairies like to be busy and group of them, it is showing you that many hands make light work, working as a team help as the good job done. तो यही कह रही हैं कि आप दोनों का, देखिए ट्विन फ्लेम जर्नी की अगर मैं बात करूं तो दोनों का ही एक सोल मिशन होता है, सोल पर्पस होता है जो दोनों को मिलकर पूरा करना होता है। तो डिवाइन कह रहे हैं कि अब टाइम आ गया है, अब पुरानी चीज़ों को let go करने का टाइम आ गया है और दोनों को मिल के लाइफ को आगे बढ़ाना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इस पाइल वालों के लिए कुछ पर्सनल मैसेज, आपके पर्सन क्या कहना चाहते हैं, क्या प्रॉब्लम आ रही है, प्लीज़ डिवाइन बताएं।
जी देखिए, ये कह रहे हैं I want you only you, I am jealous. हो सकता है कुछ लोगों की बातचीत अब नहीं हो रही है, पूरी तरह से कांटेक्ट बंद है, तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ एंजॉय कर रहे हैं, तो उनको इस बात से जेलस हो रही है। I need you badly, miss you, तो वो आपको बहुत मिस कर रहे हैं। उनको पता है यहाँ फिजिकल अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, खासकर ट्विन फ्लेम जर्नी वालों में, तो वो उस चीज़ को भी मिस कर रहे हैं। Can we back together, वो आपसे बोल रहे हैं can we back together. और उनको पता है कि उनका जो बिहेवियर था वो पहले बहुत ज़्यादा टॉक्सिक था। ठीक है फ्रेंड्स, सो ये थी हमारी फर्स्ट पाइल वालों के लिए जिन्होंने कि ये चूज़ की थी। तो अभी हम आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Stay happy and stay blessed. <clears throat> तो अभी हम या फ्रेंड्स, सो अभी हम ये जो पाइल जिन्होंने चूज़ की थी, बहुत ही खूबसूरत से फ्लावर पॉट ऑरेंज कलर का, या फिर ये क्रिएटिविटी का कार्ड, तो हम देखते हैं कि <clears throat> इस पाइल में क्या मैसेज है या कौन आपको स्पाई कर रहा है। ओके, अबंडेंट है, हम्म, ठीक है। या फ्रेंड्स, सो देखिए यहाँ पर जो है आपके जो पर्सन है वो आपको बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत मानते हैं। सबसे पहली बात तो ये है, वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं आपसे, that's why वो आपको स्पाई ज़रूर करते हैं, ठीक है। और लेकिन उनको लगता है कि कहीं ना कहीं आपके अंदर ना ईगो आ गया है। आप पावर में तो हैं लेकिन आपके अंदर कहीं ना कहीं ईगो भी आ गया है। तो ये चीज़ें जो है उनको थोड़ा सा कंफ्यूज भी करती हैं और वो आपसे बात भी करना चाहते हैं। यहाँ कम्युनिकेशन का भी कार्ड है, तो बहुत सारे लोगों की बात हो सकती है, ये जो सेकंड पाइल वाले हैं, ठीक है। न्यू अपॉर्चुनिटीज़ भी आपकी तरफ आ रही हैं और ये जो पर्सन है ये आपको अब जस्टिस देना चाहता है, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि उन्होंने पास्ट में आपके साथ जो है जस्टिस नहीं किया, आपने इस रिलेशनशिप को पूरी तरह से आ, मतलब चलाने की कोशिश की, आपने जितने एफर्ट्स डालने थे आपने डाले, आपने जितनी उसमें पॉजिटिविटी डालनी थी आपने डाली, लेकिन उसके बावजूद भी आपके साथ जस्टिस नहीं हुआ। तो अभी ये आपको जस्टिस देना चाहते हैं, डिवाइन आपको जस्टिस देना चाहते हैं। ये चाहते हैं कि आपके साथ एक न्यू बिगनिंग की जाए और चीज़ों को बैलेंस आउट भी करना चाहते हैं। ये चाहते हैं कि अब जो है चीज़ें फिफ्टी फिफ्टी में रहें, ये ना हो कि आप पहले की तरह हंड्रेड परसेंट अपनी एनर्जी दें।
अब ये सही तरीके से इस रिलेशनशिप को चलाना चाहते हैं। हो सकता है कि इनका पहले कोई गोल हो, पहले कोई ये करियर में बहुत ज़्यादा अपने आप को इस्टेब्लिश करना चाहते थे और अभी ये बहुत इस्टेब्लिश हैं, बहुत ही रिच पर्सन है ये जो भी हैं, अबंडेंट हैं, डिवाइन मैस्कुलाइन हैं। सो ये किंग की तरह अपनी ज़िंदगी को जीते हैं। तो अभी ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी लेना चाहते हैं क्योंकि इनको पता है ये अबंडेंट हैं, ठीक है। और ये आपकी तरफ बहुत स्लो आ रहे हैं, लेकिन ये एनर्जी बहुत स्लो है, बहुत ही ज़्यादा स्लो एनर्जी है ये। ये इंसान जो है ये सोचता बहुत ज़्यादा है, स्पाई भी कर रहे हैं आपको, और ये इस कंडीशन को अब थोड़ा सा और आगे फॉरवर्ड करना चाहते हैं पॉजिटिव वे में। जो आप लोगों का रिलेशन जो स्टक हो गया है ये उसको आगे बढ़ाना चाहते हैं, सही तरीके से चीज़ों को मेंटेन करना चाहते हैं। ये इंसान जो है ये बहुत ज़्यादा पास्ट में सोचता है या सोचता था, तो इसके अंदर बहुत सारी ट्रांसफॉर्मेशन की गई हैं। ये बहुत ज़्यादा पास्ट में सोचते थे, ठीक है। सो फ्रेंड्स, इनके अंदर बहुत सारी ट्रांसफॉर्मेशन आई हैं। हो सकता है आप लोगों की बातचीत बिल्कुल नहीं हो रही है, नो कांटेक्ट में है, अभी आपको बहुत पावरफुल देखते हैं। सो, इनके अंदर भी बदलाव आ रहे हैं, ये भी अपने अंदर बदलाव लाने की कोशिश कर रहे हैं पॉजिटिव वे में, और इन्होंने खुद को बहुत ज़्यादा निखारा भी है, अपनी क्रिएटिविटी में गए हैं, अपने पैशनेट चीज़ों में ये वर्क किया है, इन्होंने करियर में आगे ग्रोथ की है, ठीक है। और अब इनको लगता है कि नहीं, अब जो है समय है कि वो आपके साथ भी जस्टिस करें। हो सकता है कि इन्होंने बहुत टाइम से आपको स्टक करके रखा है, तो that's why अब ये चाहते हैं, और इनको कोई ना कोई इंडिकेशन डिवाइन की तरफ से मिल रही है कि ये एक ऐसा कनेक्शन है। ये ट्विन फ्लेम जर्नी का कार्ड भी होता है friends, the lover, Gemini zodiac sign या सो इनको पता है कि ये एक बहुत ही प्योर सोल वाला लव है, ये एक ऐसा कनेक्शन है जिससे कि भागा नहीं जा सकता है। तो ये आपको दूर दूर से स्पाई करते हैं, दूर दूर से ये आपको देखते हैं, आपके बारे में ये दिन रात सोच रहे हैं कि किस तरह से मैं आगे बढ़ूं, किस तरह से जो है चीज़ों को सही करूं। और डिवाइन भी इनको कह रहे हैं कि ये प्रीशियस टाइम है, ठीक है, it is a precious time.
तो देखते हैं ये क्या मैसेज है एंजल का आप लोगों के लिए। The fairy of time wants to experience every moment fully and to make the most of your precious time. Be mindful not to waste other time others. Yes, तो ये फेयरी इनको ये बता रही हैं, बोल रही हैं कि आपने बहुत टाइम ऑलरेडी वेस्ट कर दिया है, सो अभी टाइम को वेस्ट ना करें और जो भी डिसीज़न लेना चाहते हैं, जो भी डिसीज़न देना चाहते हैं वो दें, किसी को भी स्टक ना करें और अपना जो है प्रीशियस टाइम है उसको यूज़ करें सही तरीके से, पॉजिटिव वे में, और इस जर्नी को, इस रिलेशनशिप को आगे की तरफ मूव ऑन करें। तो चलिए देखते हैं कि आपके पर्सन क्या आपको मैसेज देना चाहते हैं। यस फ्रेंड्स, दोनों ही पाइल्स में स्पाइक हो रहा है। ओके, यस, सो आपके जो पर्सन है ना, वो अभी जो पास्ट की जो पेन है उसको हील कर रहे हैं, ठीक है। I want to open up to you, या तो ये आपसे ओपन होना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहें चाहते हैं। My family responsibility, तो बहुत सारे लोगों की फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी भी हो सकती है, ये प्रॉब्लम आ रही है। एज डिफरेंस है, ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि कुछ लोगों के घर में बहुत ट्रेडिशनल रूल्स होते हैं तो वो नहीं मानते हैं, लेकिन फिर भी आपके फ्रेंड्स जो हैं, आपके जो पर्सन है वो आपसे मिलना चाहते हैं, कॉफ़ी डेट करना चाहते हैं, ठीक है, वो चीज़ों को डिस्कस करना चाहते हैं। और यहाँ पर वो लिख भी रहे हैं I don't want to leave you alone. तो देखिए कितनी ही ब्यूटीफुल एनर्जीज आई हैं आपके लिए, दोनों ही पाइल्स के लिए बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज थी। सो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आप लोगों के लिए क्वेश्चन जो था कि who is spy on you का। तो ये person, I hope you like my video, so kindly like, share and subscribe my channel and stay with me, support me and personal reading के लिए आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरा नंबर आता रहता है। So stay happy, stay blessed and stay safe.